Hello everyone, आज हम बात करने वाले हैं B A part two English honours की एक short story the Duchess and the jeweller, जो वर्जीनिया वुल्फ के द्वारा लिखा गया था। वर्जीनिया वुल्फ का पूरा नाम एडलिन वर्जीनिया वुल्फ था। इनका जन्म अठारह और मृत्यु 1941 में हुआ था। वुल्फ एक इंग्लिश मॉडर्निस्ट राइटर थी जो अपने वर्क में स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस को यूज़ किया करती थी और इसी वजह से वर्जीनिया वुल्फ की बाकी स्टोरी की तरह ये स्टोरी भी स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस का एक हिस्सा है। इस स्टोरी में करप्शन एंड सेल्फिशनेस थीम को बताया गया है। अब अगर इस स्टोरी की बात करें तो डचेस एंड ज्वेलर्स दोनों इस स्टोरी के मेन कैरेक्टर है जो करप्ट, ग्रीड और सेल्फिश होते हैं। ये दोनों एक दूसरे के बारे में काफ़ी हद तक जानते हैं, लेकिन फिर भी दोनों एक दूसरे को ठगने की कोशिश करते हैं। इस कहानी में ओलिवर बेकन नाम का एक आदमी है जो बहुत रिच jeweller है। इनके पास आलीशान बंगला है और बहुत ही लग्जरियस लाइफ जीता है। इस कहानी की शुरुआत में बेकन कुछ समय के लिए अपने बचपन को याद करते हैं। बेकन का बचपन बहुत ही गरीबी में गुजरा था और इसी वजह से बेकन को रिच बनने के लिए बहुत मेहनत करना पड़ा था। बेकन बचपन में पालतू कुत्ते रिच मैन को बेचा करते थे और प्रॉफिट कमाया करते थे। उसके बाद बेकन सस्ती वॉचेस को महंगी करके बेचा करते थे और इससे भी प्रॉफिट कमाते थे। ऐसे ही लोगों को ठग के बेकन अपने लाइफ में बहुत कुछ किया और अब वह इंग्लैंड का एक रिच jeweller बन चुका था। बेकन अपना एक खुद का ऑफिस ब्राउन स्ट्रीट नाम की जगह पे खोल रखा था, जो कि बहुत महंगी जगह है। इस स्टोरी में बेकन को एक लालची इंसान बताया गया है, क्योंकि इतने रिच होने के बाद भी इन्हें और रिच बनने में इंटरेस्ट होता है और रिच बनने के लिए कुछ भी करने को तैयार होते हैं। इस तरह से वह एक करप्ट, ग्रीड और सेल्फिश इंसान था। एक दिन जब बेकन अपने प्राइवेट रूम में बैठकर ज्वेलरी चेक कर रहा था तो तभी असिस्टेंट कॉल करती है और कहती है कि डचेस ऑफ लैम्बर्न उससे मिलने आई हुई है। बेकन के परमिशन के बाद जब डचेस उसके कमरे में जाती है तो बहुत उदास सा चेहरा बनाई हुई होती है। बेकन डचेस दोनों एक दूसरे को बहुत अच्छे से जानते हैं। बेकन को पता होता है कि डचेस जितनी मासूम बन रही है उतनी मासूम है नहीं, और डचेस भी जानती है कि बेकन किस तरह से रिच बना है और लोगों को किस तरह से उसने ठगा है, कितनी चालें चली है। डचेस बेकन को ठगना चाहती थी। बेकन डचेस से आने की वजह पूछता है तो डचेस कहती है कि मेरे पास दस मूर्ति है जो बहुत कीमती है और उसे वह बेचना चाहती है, क्योंकि वह जुआ खेलने में अपने सारे पैसे हार चुकी है और अब उसे पैसे की ज़रूरत है। इतना कहने के बाद डचेस समझ जाती है कि बेकन एक jeweller है, तो अब वह उस मोती को चेक करवाएगा। वह मोती नकली था, इसलिए डचेस नहीं चाहती थी कि उस मोती को चेक करवाया जाए, इसलिए डचेस बेकन को अपने घर पर इनवाइट कर देती है, जिस पार्टी में मिनिस्टर, नोबलमैन और डचेस की बेटी भी होगी। बेकन इस पार्टी को नहीं छोड़ना चाहता था क्योंकि वह मिनिस्टर जैसे लोगों से और डचेस की बेटी से मिलना चाहता था, क्योंकि बेकन डचेस की बेटी को पसंद करता था। पार्टी के लिए इनवाइट करने के बाद डचेस ये भी कहती है कि उनकी बेटी उससे मिलना चाहती है। डचेस इस तरह की बातें इसलिए कह रही थी ताकि बेकन उस मोती को चेक न करवाए और आसानी से पैसे दे दे।
Duchess के इस तरह से इनवाइट करने के बाद बेकन उस मोती को चेक नहीं करवाता है ताकि Duchess को बुरा ना लगे, और फिर बेकन डिसाइड कर लेता है कि उसे क्या करना है और चेक निकाल कर बीस हज़ार पाउंड्स के लिए साइन करके दे देता है। Duchess बहुत खुश हो जाती है और फिर पार्टी के लिए फिर से इनवाइट करती है। Duchess के जाने के बाद बेकन उस मोती को चेक करता है तो पता चलता है कि सारे मोती नकली हैं और उसे ठग लिया गया है। तभी बेकन अपनी माँ की तस्वीर की तरफ देखता है और माफ़ी मांगता है। बेकन का इस तरह से लॉस होने के बाद भी वह खुश था क्योंकि उसे ऐसा लगता था कि यह वीकेंड बहुत अच्छा जाने वाला है। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए और इसी तरह का वीडियो चाहते हैं जिसमें इजी एक्सप्लेनेशन के साथ साथ इजी नोट्स भी हो तो चैनल को ज़रूर subscribe कीजिए और बाकियों को भी शेयर कीजिए ताकि उनका भी हेल्प हो।